हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे इंडिया के नंबर वन कंपनी के बारे में, जो टायर सेगमेंट के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले करती है कंपनी। एमआरएफ कंपनी से भी बड़ी है। एंड दोस्तों, इसका जो यहाँ पर बिजनेस का पूरा जो पोर्टफोलियो है वो छोटे से छोटे व्हीकल से लेकर माइनिंग इंडस्ट्री में जो हेवी ट्रक्स एंड अलग-अलग मशीनरीज होते हैं वो जो होते हैं उनके लिए भी टायर कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है। यानी एग्रीकल्चर सेक्टर रहने दो, माइनिंग रहने दो, कंस्ट्रक्शन रहने दो या ऑटो इंडस्ट्रीज रहने दो, तो इन सभी को ये कंपनी टायर यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग कर कर सप्लाई करती है। और इसका जो यहाँ पर बिजनेस ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडिया में लिमिटेड है। बीकेटी टायर्स इस नाम से आपने एडवर्टाइज बहुत बार टीवी पर देखी होगी। इसी कंपनी के बारे में बात करें जिसका नाम है बालकृष्ण इंडस्ट्री। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कंपनी के बारे में पूरी जानकारी और समझ लेते हैं कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट के बारे में, जो कंपनी ने शानदार और धमाकेदार सभी को चौंकाने वाले रिजल्ट जो प्रेजेंट किए वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। अब ये जो बोर्ड मीटिंग है उसमें से आउटकम क्या निकल कर आया है मैं आपको यहाँ पर डिस्कस कर कर बताता हूँ। फाइनेंशियल रिजल्ट में कंपनी ने दो टाइप से रिजल्ट प्रेजेंट किए दोस्तों, एक स्टैंडर्ड एंड कंसोलिडेटेड बेसिस पर। एंड दूसरी बात यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा आप सभी को कि जो यहाँ पर डिविडेंड के बारे में, अभी यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर बालकृष्ण इंडस्ट्री ने डिविडेंड कितना दिया। तो चलिए यहाँ पर वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप सभी को चार रुपये का फाइनल डिविडेंड कंपनी ने डिक्लेयर किया। जो निवेशक के पास बालकृष्ण इंडस्ट्री के शेयर से उनको तो मिलेंगे यहाँ पर डिविडेंड के एडवांटेज, और जो खरीदेंगे रिकॉर्ड डेट से पहले उनको भी। अब बात करते हैं बालकृष्ण इंडस्ट्री के रिजल्ट के बारे में और उसके बाद में हम टारगेट वगैरह और स्टॉक का परफॉर्मेंस कैसे रहेगा वो भी ज़रूर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर एक ही पेज पर बालकृष्ण इंडस्ट्री ने standalone and consolidated result present किए हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग है देखना, क्योंकि कंपनी के जो नंबर्स होते हैं वो क्या बताते हैं कि कंपनी का बिजनेस कैसे परफॉर्म कर रहा है। और ये सभी के सभी लैक्स में अमाउंट्स बताए वाले हैं। और पहले हम बात करेंगे टोटल इनकम के बारे में। Revenue for operation and other income collect होकर बन जाता है टोटल इनकम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बालकृष्ण इंडस्ट्री का यहाँ पर एनालिसिस करते हैं रिजल्ट का। पिछले साल थर्टी फर्स्ट जो यहाँ पर मार्च 2022 में बालकृष्ण इंडस्ट्री कमा रही थी कितना, देखिए यहाँ पर two lakh forty eight thousand one hundred fifty nine lakhs का इनकम वो दोस्तों घटकर हो गया है two lakh thirty seven thousand one hundred sixty two lakhs में, यानी कि ईयरली बेसिस पर अगर आप देखेंगे, यानी पिछले साल 2022 में दिसंबर के क्वार्टर के मार्च क्वार्टर और अभी के 2023 में जो अभी के क्वार्टर के रिजल्ट है उसके अंदर आप देखेंगे तो कंपनी की इंप्रूवमेंट कम दिखाई दी है। बट अगर आप यहाँ पर उसी तरीके से ये जो क्वार्टर थर्ड है, यानी कि thirty first December 2022 and thirty first March 2023, तो यहाँ पर देखिए कंपनी कमा रही थी कितना income, two lakh eighteen thousand five hundred forty three lakhs का, वो यहाँ पर दोस्तों बढ़कर हमें two lakh thirty seven thousand one hundred sixty two होते हुए नजर आया। मीन्स यहाँ पर कंपनी का ईयरली बेसिस पर तो नहीं, बट क्वार्टरली इंप्रूवमेंट कंपनी ने इनकम के अंदर दिखाया क्वार्टर एंडेड बेसिस पर रिजल्ट को देखे तो। अभी अगर आप ईयर एंडेड बेसिस पर भी देखेंगे तो कंपनी यहाँ पर eight lakh sixty nine thousand seven hundred thirty one जो लैक्स में कमा रही थी इनकम, वो बढ़कर देखिए यहाँ पर ten lakh fourteen thousand eight hundred thirty one हो गया है। ये ईयर एंडेड बेसिस पर के इनकम के नंबर है। अब बात करते हैं नेट प्रॉफिट के बारे में बालकृष्ण इंडस्ट्री के, तो यहाँ पर कंपनी ने सभी के होश उड़ाए हैं। पिछले साल कमा रही थी कितना बालकृष्ण इंडस्ट्री, सिर्फ दोस्तों यहाँ पर thirty seven thousand three hundred sixty nine lakhs का नेट प्रॉफिट वो घटकर हो गया है twenty five thousand five hundred fifty five lakhs का। मीन्स यहाँ पर प्रॉफिट हमें डाउन जाते हुए नजर आ रहा है। बट चौंकाने वाली बात कहाँ पर है तो क्वार्टरली बेसिस पर 9,962 लाख से प्रॉफिट बढ़कर कितना हो गया है twenty five thousand five hundred fifty five. Means unbelievable profit की ग्रोथ कंपनी ने यहाँ पर दिखा दी है जो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं की होगी। तो आप समझ रहे हैं कि कंपनी धीरे-धीरे पटरी पर अपना बिजनेस लेकर आ रही है। इन्फ्लेशन का जो इम्पैक्ट था वो धीरे-धीरे हमें दिखाई दे रहा है कि अभी सुधरते हुए है। अगर यहाँ पर आप अर्निंग पर शेयर भी देखें इस कंपनी का तो आपको नज़र आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो अर्निंग पर शेयर 19.33 था वो घटकर 13.22 हो गया और पिछले क्वार्टर में मीन्स क्वार्टर थर्ड में 5.11 था वो बढ़कर 13.22 हो गया। ये स्टैंडअलोन के रिजल्ट हो गए बालकृष्ण इंडस्ट्री के। आप बात करते हैं कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में। यहाँ पर भी आप ऑब्जर्व करेंगे दोस्तों तो बालकृष्ण इंडस्ट्री ने काफ़ी कुछ एक्टिविटीज़ के थ्रू यहाँ पर अपना इनकम बता दिया। इसके अंदर आप देखेंगे कंसोलिडेटेड रिजल्ट में भी तो कंपनी पिछले साल कमा रही थी two lakh forty eight thousand three hundred fifty eight lakhs का जो इनकम, वो यहाँ पर हमें घटकर होते हुए नजर आया है two lakhs thirty seven thousand four hundred two lakhs का। यहाँ पर यानी कंपनी के सेम टू सेम देखिए कंसोलिडेटेड रिजल्ट में भी ईयरली बेसिस पर इनकम डाउन था और वैसे ही कंसोलिडेटेड सॉरी स्टैंडर्ड में डाउन था, वैसे ही कंसोलिडेटेड में भी दिखाई दे रहा है। ये बात थोड़ा अच्छे से देखना। बट आप यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पर देखेंगे जो thirty first December two thousand twenty two and thirty first March two thousand twenty three में, तो देखिए वो प्रॉफिट सॉरी इनकम वो बढ़ा कैसे, two lakhs twenty one thousand fifty four जो लैक्स में था वो बढ़कर two lakh thirty seven thousand four hundred two हो गया है। तो इस तरीके से कंपनी के इनकम में आपको ग्रोथ दिखाई देगी कंसोलिडेटेड रिजल्ट में भी। आप नेट प्रॉफिट की भी बात करें कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में, तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं नेट प्रॉफिट कैसे परफॉर्म करा है। सेम है कंसोलिडेटेड एंड स्टैंडर्ड बेसिस पर कंपनी के रिजल्ट में यहाँ पर आपको सेम टू सेम देखने को मिलेगा। देखिए ईयरली बेसिस पर कंपनी डाउन है बट क्वार्टरली बेसिस पर अच्छा परफॉर्म किया है। तो इस तरीके से देखिए बालकृष्ण इंडस्ट्री के रिजल्ट है। मोटी मोटी बात ये समझना कि कंसोलिडेटेड रिजल्ट या स्टैंडर्ड रिजल्ट के पूरे हम समरी को समझें तो कंपनी का इनकम हम सभी को जो यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आया है क्वार्टरली बेसिस पर, और प्रॉफिट भी बढ़ते हुए नजर आया क्वार्टरली बेसिस पर ही। यहाँ पर दोस्तों आप बालकृष्ण इंडस्ट्री का शेयर देख सकते हैं, ये चल रहा है दो हज़ार चार सौ अड़तीस रुपये पर और पिछले छः महीने में इसने सॉलिड रिटर्न कमा कर दिया। बीस परसेंट not bad, इस कंपनी के अंदर बीस परसेंट बोलते तो बहुत अच्छी बात है। एंड धीरे धीरे कंपनी पटरी पर आने की कोशिश कर रही है। इसके अंदर करेक्शन हमें काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिले हैं। अभी एक नया ब्रेकआउट का एक्सपेक्टेशन यहाँ पर बालकृष्ण इंडस्ट्री से है और जल्दी ये कंपनी हमें दिखाएगी, क्योंकि देखिए अगर मार्केट ने एक बात मैं क्लियरली कहना चाहूँगा, रिजल्ट अगर पॉजिटिवली लिए जाए तो क्वार्टरली बेसिस पर सुपर है, अगर निगेटिव लिए जाए तो ईयरली बेसिस पर अच्छे नहीं है। अभी मार्केट रिएक्ट कैसे करेगा वो सोचने वाली बात है, थोड़ा ऑब्जर्व करना, अपनी फर्दर स्टडी करना, उसके बाद में डिसीजन लेना। कंपनी अच्छी है, इसके बारे में आप ज़रूर सोचिए क्योंकि कंपनी में वैल्यू दिखाई देती है। एंड बड़ी बात मैं आज डिस्कस करना चाहूँगा आप सभी से कि जो एफ I S और डी I S है वो काफ़ी बड़ा भरोसा इस कंपनी पर दिखाते हैं। डी I S की बात करें, पहले उनके पास जून 2022 में सिर्फ 11% था स्टेक, वो बढ़कर अभी 20% हो गया, यानी कि 9% इम्प्रूवमेंट की है उन्होंने चार महीनों के अंदर, सॉरी चार क्वार्टर्स के अंदर, यानी कि एक साल में नौ परसेंट का माल उठाया। और क्यों उठाया? क्योंकि कंपनी में इंप्रूवमेंट है बोलकर। और एफ I S के पास भी आज यहाँ पर हम सभी को देखिए यहाँ पर ट्वेल्व परसेंट का स्टेक नजर आता है। और इस कंपनी में जो हमें ये कंपनी लार्ज कैप की होने के बावजूद भी मिड कैप की तरह परफॉर्म इसलिए करती है क्योंकि पब्लिक की शेयर होल्डिंग कम है। और देखिए जितनी पब्लिक की शेयर होल्डिंग कम होती है उतना स्टॉक में फ्लक्चुएशन कम होते हैं। आप सभी को ये देखने को मिलेगा। स्टार्ट यहाँ पर आप कर सकते हैं इस कंपनी के बारे में इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड विचार। Thank you.